नमस्कार दोस्तों, आप सभी का UPSTUDY के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म में बहुत बहुत स्वागत है। आज की क्लास का हमारा टॉपिक होने वाला है अनार। तो अनार के संबंधित जो इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनते हैं उनके बारे में डिस्कशन करने वाले हैं। अनार से संबंधित जो इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन अधिकतर एग्जाम में पुटअप हुए हैं उनके बारे में डिस्कशन करने वाले, जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनते हैं उनके बारे में डिस्कशन करने वाले हैं। अगर आज की क्लास आपको अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। पहला आज की क्लास का पहला क्वेश्चन है, निम्न में से अनार का उत्पत्ति स्थल माना जाता है भारत, चीन, ईरान या नेपाल। तो इन चारों में से अनार का उत्पत्ति स्थल किस देश को माना जाता है? तो अनार का उत्पत्ति स्थल ईरान को माना जाता है, तो सी राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से अनार का खाने योग्य भाग कौन सा है? एरिल, बलूस्टा या दोनों या कोई नहीं। तो इन चारों में से अनार का खाने योग्य भाग की बात करें तो अनार का खाने योग्य भाग कौन सा होता है? जूसी सीडलेस एरिल, एरिल खाने योग्य भाग होता है, तो ए राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से अनार उत्पादन में भारत का विश्व में कौन सा स्थान है? तीसरा, प्रथम, चौथा या द्वितीय। तो इन चारों में से अनार उत्पादन में भारत का विश्व में कौन सा स्थान है? तो अनार उत्पादन में भारत के स्थान की बात करें तो प्रथम स्थान है, तो बी राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, भारत में अनार उत्पादन में अग्रणी राज्य कौन सा है? महाराष्ट्र, यूपी, उत्तर प्रदेश, एमपी मध्य प्रदेश या टीएन तमिलनाडु। तो भारत में अनार उत्पादन में अग्रणी राज्य कौन सा है? तो भारत में अग्रणी राज्य की बात करें तो महाराष्ट्र अग्रणी राज्य है, ए राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से अनार का जूस किस प्रकार के रोगियों के लिए लाभदायक होता है? डेंगू रोगियों के लिए, मलेरिया के लिए, दोनों या कुष्ठ रोगी के लिए। यानी जो अनार का जूस होता है वो किस बीमारी के रोगियों के लिए लाभदायक होता है? तो अनार का जूस कुष्ठ रोगियों के लिए लाभदायक होता है, तो डी राइट आंसर होगा कुष्ठ रोगियों के लिए। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से जंगली अनार कौन सा है? इन चारों में से जंगली अनार कौन सा है? दाड़ू, जूसी, मौसम्बी या सभी। तो इन चारों ऑप्शनों में से जो जंगली अनार है वो कौन सा है? जंगली अनार की बात करें तो जंगली अनार कौन सा है? दाड़ू। इन चारों में से जंगली अनार है दाड़ू, तो राइट आंसर होगा ए, दाड़ू जंगली अनार को कहा जाता है। अगला क्वेश्चन है, अगला क्वेश्चन है, निम्न में से अनार की कौन सी किस्म का उत्पादन सर्वाधिक होता है? यानी जो अनार की ऐसी कौन सी किस्म है जिसका सर्वाधिक उत्पादन होता है? रूबी, गणेश, पेपर सेल या भगवा। तो इन चारों में से जो अनार की किस्म है वो कौन सी है जिसका उत्पादन सर्वाधिक होता है? तो जो भगवा सिंदूरी किस्म है उसका सर्वाधिक उत्पादन किया जाता है, तो डी राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से राजस्थान में अनार की खेती सर्वाधिक किस जिले में की जाती है? हनुमानगढ़, बाड़मेर, गंगानगर या जैसलमेर। तो इन चारों में से अनार की खेती सर्वाधिक मात्रा में किस जिले में की जाती है? तो बीकानेर जिले में, सॉरी बाड़मेर जिले में अनार की सर्वाधिक खेती की जाती है, तो बी राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से अनार का प्रवर्धन किया जाता है? कठोर काष्ठ कलम, टी कलिकाइन, एच बडिंग या बडिंग। तो इन चारों में से अनार का प्रवर्धन किस विधि द्वारा किया जाता है? तो अनार का प्रवर्धन किया जाता है कठोर काष्ठ कलम द्वारा। ए राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से अनार की कलम हेतु उपयुक्त समय है। निम्न में से अनार की कलम हेतु उपयुक्त समय कौन सा माना गया है? जुलाई, अगस्त, दिसंबर, जनवरी, सितंबर, अक्टूबर या फरवरी, मार्च। तो अनार की कलम हेतु उपयुक्त समय की बात करें तो अनार की कलम हेतु उपयुक्त समय जुलाई, अगस्त माना गया है, तो ए राइट आंसर होगा। उपयुक्त समय कौन सा होता है अनार की कलम हेतु? जुलाई, अगस्त, तो ए राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से अनार की कम पानी वाले क्षेत्र के लिए उपयुक्त बहार कौन सी है? हस्त बहार, मृग बहार, दोनों या, या <coughs> अंबे बहार। तो इनमें से अनार की कम पानी वाले क्षेत्रों के लिए उपयुक्त बहार कौन सी मानी जाती है? मृग बहार मानी जाती है, तो बी राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से अनार की किस बहार में सर्वाधिक उपज प्राप्त होती है? अंबे बहार, मृग बहार, दोनों या हस्त बहार। तो अनार की कौन सी बहार है जिसमें सर्वाधिक मात्रा में उपज प्राप्त होती है? तो अंबे बहार में सर्वाधिक मात्रा में उपज प्राप्त होती है, तो ए राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सी अनार की बहार में फल उच्च गुणवत्ता वाले प्राप्त होते हैं? हस्त बहार, मृग बहार, अंबे बहार या सभी। तो इन चारों में से ऐसी कौन सी बहार है जिसमें फल उच्च गुणवत्ता वाले और अच्छे फल प्राप्त होते हैं? तो जो हस्त बहार होती है उसके फल अच्छे प्राप्त होते हैं और गुणवत्तायुक्त फल प्राप्त होते हैं, तो ए राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, अनार की महाराष्ट्र में प्रचलित किस्म कौन सी है? गणेश, डोलका, कंदारी या रूपी। तो इन चारों में से महाराष्ट्र की प्रचलित किस्म कौन सी है? तो महाराष्ट्र की प्रचलित किस्म गणेश है, तो ए राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से अनार की कौन सी किस्म विदेशों, विदेश से आयातित है? यानी ऐसी कौन सी किस्म है जो विदेश से आयातित है अनार की? भगवा, अमलीदाना, वंडरफुलिया, कंदारी। तो अनार की विदेश से आयातित किस्म की बात करें तो विदेश से आयातित किस्म है कंदारी। तो डी राइट आंसर होगा कंदारी। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से अनार की प्रसंस्करण व निर्यात के लिए उपयुक्त किस्म कौन सी मानी जाती है? अरक्तता, डोलका, मृदुला या रूबी। तो इन चारों में से अनार की प्रसंस्करण व निर्यात के लिए उपयुक्त किस्म कौन सी मानी जाती है? तो वो मानी जाती है अरक्तता। ए राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से अनार की बेंगलुरु से विकसित की संकर किस्म कौन सी है? अमलीदाना, रूबी, जोधपुर रेड या सभी। तो इन चारों में से बेंगलुरु एच जो I I H R Hesaraghatta Bangalore में स्थित है, उसके द्वारा विकसित संकर किस्म कौन सी है? तो रूबी संकर किस्म I I H R Bangalore द्वारा विकसित है, तो बी राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से अनार की नरम किस्म, नरम बीज वाली किस्म कौन सी मानी जाती है? यानी कि अनार की ऐसी कौन सी किस्म है जिसके बीज नरम पाए जाते हैं? पेपर सेल, भगवा, सिंदूरी या जालोर सीडले। तो जो अनार की जो अनार की नरम बीज वाली किस्म की बात करें तो वो होती है paper shell. A right answer होगा। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से अनार की कौन सी किस्म राजस्थान में सबसे अधिक उगाई जाती है? पेपर सेल, वंडरफुल, डोलका या सिंदूरी। तो इनमें से, इन चारों में से राजस्थान में सर्वाधिक कौन सी किस्म उगाई जाती है? तो राजस्थान में सर्वाधिक किस्म उगाई जाती है वो उगाई जाती है भगवा सिंदूरी। तो डी राइट आंसर होगा भगवा सिंदूरी। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से अनार की नई संकर किस्म कौन सी है? अमलीदाना, गणेश, डोलका या जालोर सीडलेस। तो अनार की नई किस्म कौन सी है? नई संकर किस्म कौन सी है? अमलीदाना अनार की नई संकर किस्म है, तो ए राइट आंसर होगा। इसको गणेश और नन्ना के संकर से बनाया गया है। पूसा नन्ना और गणेश के क्रॉस से अमलीदाना नई संकर किस्म विकसित की गई है अनार की। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से अनार की कौन सी किस्म के फलों का औसत वजन सर्वाधिक होता है? अनार की ऐसी कौन सी किस्म है जिसके औसत फलों का वजन सर्वाधिक होता है? डोलका, अमलीदाना, गणेश या वंडरफुल। तो अनार के औसत किस्मों की सर्वाधिक वजन की बात करें तो जो वंडरफुल किस्म होती है उसके फलों का औसत भार सर्वाधिक होता है, तो डी राइट आंसर होगा वंडरफुल। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से अनार का प्रमुख कीट कौन सा है? अनार की तितली, घरेलू मक्खी, सफेद मक्खी या कोई नहीं। तो अनार के प्रमुख कीट की बात करें तो अनार का प्रमुख कीट अनार की तितली होती है। ए राइट आंसर होगा।
इसके जूलॉजिकल नेम की बात करें तो वीराकोला आइसोकरेटस अनार की तितली का वैज्ञानिक नाम यानी जूलॉजिकल नाम है। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से अनार में फलों का फटना किस पोषक तत्वों की कमी से होता है? मैग्नीशियम की कमी से, बोरोन की कमी से, या कैल्शियम की कमी से, या मैग्नीज की कमी से। तो अनार में फलों का फटना किस पोषक तत्वों की कमी से होता है? बोरोन की कमी से होता है, तो बी राइट आंसर होगा। इसके उपचार के लिए बोरोन का छिड़काव किया जाता है, बोरोन का छिड़काव किया जाता है, तो बी राइट आंसर होगा। बोरोन पोषक तत्वों की कमी से फलों का फटना विकार होता है। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से अनार की फलों का फटना दैहिक विकार के प्रतिरोधी किस्म कौन सी है? जो अनार के फलों का फटना जो रोग है, दैहिक विकार है, उसके प्रतिरोधी किस्में कौन कौन सी है? का, कांदारी, बेदाना, एलांदी या सभी। तो जो इनमें से अनार की ऐसी कौन सी किस्म है जो फलों के फटना दैहिक विकार के प्रतिरोधी है? तो जो कंदारी है वो भी है, बेदाना है वो भी है, और जो आलंदी आलंदी है वो किस्म भी दैहिक विकार फलों का फटना के प्रतिरोधी है। तो राइट आंसर माना जाएगा डी सभी। तो आज की क्लास में जो इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बढ़ते थे अनार से और जो एग्जाम में पूछे जा चुके हैं उन्हीं के बारे में डिस्कशन किया गया है। अगर आज की क्लास आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.